हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मेरा नाम है हिमांशु और मैं स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो दोस्तों, आज हम शुरू करने जा रहे हैं डायमंड कॉमिक्स में FAULADI SINGH सीरीज की अगली कॉमिक्स FAULADI SINGH और VICHITRA ANDA। तो चलिए दोस्तों, फिर शुरू करते हैं इसका पहला भाग। फौलाद, समुद्र के गर्भ में मुझे एक ऐसी मछली की तलाश करनी है जो अपने मुंह से एक प्रकार का द्रव छोड़ती है जो बाहर आकर प्रकाश में बदल जाता है। अपने को दुश्मन से बचाने के लिए यह मछली प्रकाश द्रव छोड़ती है। मैं तैयार हूं अंकल। मैं भी जाऊंगा ना समुद्र के अंदर। तेरे लिए इतनी छोटी सी गोताखोरी की पोशाक कहां से आएगी लंबू? तुझे अंकल के पास रहना होगा, समझे? हाँ लंबू, तुम्हारा समुद्र के गर्भ में जाना उचित नहीं, तुम मेरे पास रहो। अंकल जॉन अपने स्टीमर से समुद्र के बीच में पहुंचते हैं। फौलाद गोताखोरी की पोशाक पहनकर तैयार हो जाता है। लंबू रोनी सूरत बनाकर अंकल जॉन की जेब में से झांक रहा था। अंकल, मैं पूरी तरह तैयार हूं। उस मछली को पाने के लिए तुम्हें काफी गहरे गोते लगाना होगा। वह समुद्र तल पर लगे पेड़ पौधों की जड़ों में अपना घर बनाती है। गहरा गोता लगाने के लिए तुम बेल्ट की तीव्र गति का इस्तेमाल करना, कोई खतरा हो तो किरण पिस्तौल का इस्तेमाल करना, वह पानी में भी उतनी ही कारगर है। ठीक है अंकल। मुझसे स्टीमर द्वारा संबंध, सॉरी, मुझसे ट्रांसमीटर द्वारा संबंध कायम रखना। मेरे लिए समुद्र से मोती जरूर लाना। तेरे लिए केकड़ा लाऊंगा बच्चू। फौलाद ने पानी में डाइव लगा दी। अच्छा, bye bye uncle. Good bye my son. यदि तुम वह मछली ले आए तो मैं उसके प्रकाश का उपयोग अपने विशेष आविष्कार के लिए कर सकूंगा, एक अद्भुत वस्तु बना सकूंगा। आपको मैं निराश नहीं करूंगा। मेरे लिए केकड़ा मत लाना, मोती लाना। फौलाद बेल्ट का हरा बटन दबाकर गति तेज कर देता है। वह तीर की तरह पानी में घुसते ही चला जाता है। वाह, क्या रंग बिरंगी दुनिया है। समुद्र, समुद्र की जी चाहता है यहीं रह जाऊं। फौलाद के सामने से कई विचित्र जलजीव गुजरते हैं जिन्हें वह चट्टान की आड़ से देखता है। बाप रे, हाथी की सूंड वाली मछली। ओह, गाय की शक्ल की मछली। अरे बाप रे, व्हेल मछली, जिंदगी में ऐसे भी देखना था। तभी एक विशाल अष्टपाद पीछे से आकर अपनी आठों भुजाओं से फौलाद को जकड़ लेता है। यह क्या? अरे ऑक्टोपस का हमला! जल्दी से इसके चंगुल से नि-, निकलूं। यदि इसने अच्छी तरह जकड़ लिया तो बचना मुश्किल है। फौलाद ऑक्टोपस की विशाल भुजाओं से छूटने की कोशिश करता है और आखिरकार सफल हो जाता है। अब काम बन गया। फौलाद ने पिस्तौल से किरणें छोड़ी तो ऑक्टोपस निर्जीव होकर बिखर गया। खून के फव्वारे निकलने लगे। चलो, इससे तो छुटकारा मिल गया। अब उस मछली को खोज लूं, नहीं तो यहाँ ऐसी मुसीबतें आती रहेंगी।
इधर उधर पेड़ पौधों की जड़ों के आसपास जाने पर फौलाद को डॉक्टर जॉन द्वारा बताए गए हुलिये की तरह की एक मछली दिखी। यह मछली लगती तो वैसी ही है, लेकिन पता कैसे लगे कि यह प्रकाश की किरणें निकालती है। चलो इसके पास जाकर देखता हूँ। फौलाद जैसे ही उस मछली के निकट गया, उस मछली ने दुश्मन से बचने की खातिर अपने मुँह से प्रकाश की किरणें छोड़ी। अरे वाह, ये तो वही मछली है, अब इसे पकड़कर थैले में डाल लूँ। मछली पकड़कर फौलाद ने थैली में डाल ली और आगे बढ़ गया। चलो, अंकल का काम तो हुआ, अब यहाँ से निकल चलने में ही भलाई है। तभी उसने समुद्र में तेज गोलाकार रोशनी देखी, वह एक चट्टान की आड़ में खड़ा हो गया। तभी एक विचित्र यान प्रकट हुआ और उसमें से कुछ अदृश्य एवं सफ़ेद अंडाकार वस्तु एक सफ़ेद अंडाकार, सॉरी, कुछ मनुष्य एक सफ़ेद अंडाकार वस्तु लेकर नीचे उतरे। ये लोग कौन है और समुद्र में ये क्या चीज़ रखने आए हैं? छुप कर देखता हूँ ना। पहले उन लोगों ने उस बड़े अंडे को एक विशाल झाड़ी के नीचे रख दिया और वापस यान में चले गए। और देखते ही देखते वह यान एक और उड़ चला। ये लोग क्या चीज़ रख गए हैं? छुप कर देखना चाहिए। फौलाद पौधा एक तरफ़ हटाकर उस अंडाकार वस्तु को निकालता है। ये तो एक विशाल अंडा जान पड़ता है, इसे भी ले चलना चाहिए। इतना बड़ा अंडा तो अंकल ने भी कभी नहीं देखा होगा। वह ट्रांसमीटर पर डॉक्टर जॉन से बात करता है। अंकल, एक बहुत ही बड़ा विचित्र अंडा कुछ लोग यहाँ अभी रख गए हैं। इसमें अवश्य कोई रहस्य है, कहिए तो उसे भी लेता हूँ। उधर से डॉक्टर जॉन अपनी बोट पर, अच्छा, समुद्र में कुछ लोग विशाल अंडा रख गए, बड़ी विचित्र बात है। खैर, तुम अंडा ला सको तो ले आओ। फौलाद अंडे को उठाकर ऊपर की ओर गति बढ़ा देता है। जैसे ही फौलाद पानी से बाहर निकलता है, अंकल रस्सा फेंक कर उसे अपनी ओर खींचते हैं। फौलाद उस अंडे को लेकर जब बोट पर आता है तो लंबू अंदर की जेब से उछलकर बाहर आ जाता है। वाह फौलाद, आखिर तुम मेरे लिए मोती ले ही आए, बड़ा विशाल मोती लाए हो। खैर, अंगूठी में तो जड़वा ही लूँगा। अरे मूर्ख, यह मोती नहीं अंडा है किसी जीव का। एक तो अंडे को मोती बता रहा है, दूसरे इसे अंगूठी में चढ़वाएगा। अरे बुद्धू, तुझसे आठ दस गुना बड़ा तो ये अंडा ही है। सचमुच ये तो आश्चर्यजनक अंडा है। इतना बड़ा अंडा तो पृथ्वी पर किसी जीव का नहीं हो सकता। तो क्या यह किसी अन्य ग्रह से समुद्र पर रखा गया है? और वे लोग क्या अन्य ग्रहवासी थे? मुझे तो ऐसा ही लगता है। इसकी जांच जल्दी ही कर लूँ, कहीं ये कोई विस्फोटक वस्तु तो ना हो। डॉक्टर जॉन अंडे को प्रयोगशाला में ले जाकर जाँच करते हैं। अंडे की अंडे को कई प्रतिक्रियाओं से गुजारा जाता है। यह वास्तव में अंडा ही है, कोई विस्फोटक पदार्थ नहीं। तब तो अंकल इसकी भुर्जी बना लीजिए, कई दिनों तक खाने को मिलेगी।
तुम चुप रहो लंबू, इसकी भुर्जी नहीं बनेगी, बल्कि इसमें से एक मुर्गी निकाली जाएगी, विचित्र मुर्गी। हम इस अंडे के प्राणी को जीवित बाहर निकलने का प्रयत्न करेंगे, क्योंकि इसमें कोई जीव अवश्य और अवश्य है और जीवित है। मैंने जाँच कर पता कर लिया। ठीक है अंकल, आप इसे गर्माहट देकर पकाने का इंतज़ाम कीजिए। डॉक्टर जॉन प्रयोगशाला में अंडे को पकाने का इंतज़ाम करते हैं। अंडे को ऊंचाई पर रखकर नीचे से इलेक्ट्रिक गर्मी दी जाती है। हमें सावधान रहना चाहिए अंकल, पता नहीं कैसा जीव निकले, कहीं हम पर हमला ही ना कर दे। अंडे को गर्मी लगते ही हम इसे बड़े कांच के, हम इस बड़े कांच के पीछे हो जाएँगे। यदि ये जीव हमला भी करेगा तो हमें असर नहीं होगा। तुम किरण पिस्तौल तैयार रखना, लंबू को जेब में बिठा लो। लंबू को फौलाद जेब में रखकर किरण पिस्तौल हाथ में ले लेता है। फौलाद, एक पिस्तौल मुझे भी बनवा दो। बड़े खतरों से गुजरना पड़ता है, चूहे मेरे दुश्मन बन गए बिल्लियाँ परेशान करती हैं। बिजली चालू करके डॉक्टर जॉन फौलाद शीशे की तरफ़ पीछे खड़े हो जाते हैं। तुम चूहे द्वारा ही मारा जाओ, मारे जाओगे, समझे? लगता है अंडा गर्म होता जा रहा है। तभी अचानक अंडे में से चीखने की आवाज़ आती है, बचाओ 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 बचाओ, गर्मी गर्मी मेरा दम घुट रहा है, बचाओ। डॉक्टर जॉन तथा फौलाद आश्चर्यचकित हो जाते हैं। ये क्या? अंडे में से मनुष्य की आवाज़? अंकल, जल्दी से स्विच बंद कीजिए। अंडे को तोड़ना होगा, इसे नीचे उतारवा कर उतार कर रखवाओ फौलाद और इसे तोड़ने का प्रयत्न करो। फौलाद हथौड़े से अंडे को तोड़ने का प्रयत्न करता है। टिक टिक टिक, क्राक। हल्की चोट से असर नहीं होता तो वह जोरों से चोट करता है। पर अंडा जाने किस पदार्थ का बना है कि टूटता ही नहीं। अंकल, यह बहुत मज़बूत पदार्थ का बना है, इसे किरण पिस्तौल से तोड़ना होगा। अरे, इधर ला तोड़ा, मैं तोड़ देता। कहीं नहीं फौलाद, किरण पिस्तौल से तो संभव है कि अंदर प्राणी घायल हो घायल हो या मर जाए। हम ऐसा खतरा मोल नहीं लेना चाहते, हमें प्राणी जीवित और स्वस्थ चाहिए। तभी अंडे से आवाज़ आती है, अंडे के ऊपर एक छोटा काला बिंदु बना, उसे दबा दीजिए। फौलाद, देखो वो बिंदु किस तरफ़ है। फौलाद अंडे पर काला बिंदु ढूंढ लेता है और उसे दबा देता है। काले बिंदु के दबते ही एक दरवाज़ा सा ऊपर उठ जाता है। वाह, नकली अंडे में, नकली अंडे में विशाल अंडा, नकली ऑटोमेटिक विशाल अंडा। देखे इसमें से कैसे प्राणी बाहर निकलता है। अंडे में से तभी एक सुंदर अजीब सी पोशाक पहने एक लड़की निकलती है। हैं? लड़की अंडे में से? आश्चर्य, यह कहाँ से आई? अरे अंडे में से सचमुच मुर्गी निकली। आपने मुझे बचा लिया वरना मैं मर जाती। मुझे बचाने के लिए ही तो पृथ्वी पर लाया गया था। और यहाँ भी तुम कौन हो और कहाँ से आई हो? तो मैं समुद्र में अंडे में छुपाकर कौन रख गया? लड़की अपनी कहानी सुनाती है। मैं अल्टास ग्रह की राजकुमारी हूँ। हमारे ग्रह पर डोलोर ग्रह के शक्तिशाली राजा ने हमला कर दिया।
डोलोर का राजा महान शक्ति का स्वामी, मेरे पिता को उसने कैद कर लिया। वह मुझसे शादी करना चाहता है। मैं अल्टास ग्रह की एकमात्र राजकुमारी हूँ। यदि मैं उससे शादी कर लेती तो अल्टास का सिंहासन कौन संभालता? अल्टास ग्रह भी डोलोर के राजा का हो जाता। वह हमारी प्रजा को तंग करता। हमारी प्रजा सीधी सादी और शांति प्रिय है। डोलोर का राजा हमारी प्रजा से घृणा करता है। वह उन्हें गुलाम बनाकर यातना देगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यही समाप्त करते हैं और मिलते हैं FAULADI SINGH की कॉमिक FAULADI SINGH और VICHITRA ANDA के दूसरे और अंतिम भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।